हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफ़ी कुछ अच्छा कर रहे होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। वेल, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने बात करने वाला हूं एक ऐसे laptop के बारे में जिसका अगर आप लोग प्राइस देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा मुझे लगता है एक वैल्यू फॉर मनी यहाँ पे निकल कर आता है। अगर आप लोगों का बजट सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ जो है समवेयर एक laptop को खरीदने का रहता है, which I think for today's standard is a very considerable amount. ठीक है, आप अगर इससे कम खर्चा करते हैं तो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ मिल जाएगा, लेकिन अगर आप 50-60 तक कुछ अमाउंट लगाते हैं दोस्तों यहाँ पे, तो आपको एक अच्छा, अ, मैं कहूँगा लॉन्ग लास्टिंग और थोड़ा नीड जो कि आपकी कंप्लीटली फुलफिल कर सके वो वाला प्रोडक्ट यहाँ पे आपको मिल सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Asus Vivobook Go 15 की, जिसके अंदर आप लोगों को oled स्क्रीन जो है यहाँ पे देखने को मिलती है। Why this laptop is best if you are paying something around sixty thousand rupees. By the way, इसकी प्राइसिंग आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं, fifty five thousand four hundred six rupees इसकी प्राइस निकल के आती है और दो हजार रुपए एक्स्ट्रा आप लोगों को जो है यहाँ पे कुछ क्रेडिट डेबिट कार्ड ऑफ पे जो है देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। नाउ ये जो सेम laptop है दोस्तों, इसकी Ryzen 7 वाली कॉन्फ़िगरेशन कुछ महीने पहले लॉन्च हुई थी, but I think that is little bit over price. ये वाला जो प्राइसिंग लगता है Ryzen 5 के हिसाब से मुझे लगता है ये बिल्कुल सही यहाँ पर बैठता है। बात करते हैं इसके टॉप एंड फीचर्स की and why this laptop is very best under sixty thousand rupees. सबसे पहले बात आती है यहाँ पे बैकलिट कीबोर्ड चेक, वो आप लोगों को यहाँ पे प्रॉपर देखने को मिलता है। सिक्सटीन जीबी रैम जो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलती है। Most of the laptops even in this price range are offering eight GB of RAM. Sixteen GB of RAM is good. अगर आपके पास एक्स्ट्रा आप लोगों को बाय डिफॉल्ट मिलती है दैट्स वेरी गुड। आप जो है एक्स्ट्रा एप्स डेफिनेटली यहाँ पे स्मूथनेस से यूज कर सकते हैं। सिक्सटीन जीबी ऑफ रैम जो यहाँ पे आपको मिलती है it's a D D R five RAM. ठीक है, तो even in such budget laptops now companies has started putting D D R five RAM, which is a very good thing. Price जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज की ऑन पेपर यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाती है। स्क्रीन की बात कर लेते हैं। Obviously all of you know that OLED displays are best. ठीक है, लेकिन यहाँ पे इसकी थोड़ी डीप इनसाइट मैं आप लोगों को देता हूँ। मार्केट में अगर आप लोग Asus के लैपटॉप्स उठा के देखें, बिकॉज Asus के लैपटॉप्स ही ऐसे हैं दोस्तों जिन्होंने oled स्क्रीन को सबसे ज्यादा और सबसे पहले अडॉप्ट किया हुआ है। तो कुल मिला के यहाँ पे दोस्तों तीन टाइप की oled स्क्रीन चल रही है। ठीक है, oled ये लोग लिखते हैं, लेकिन अगर आप लोगों को डीप स्पेसिफिकेशन पढ़ना है तो उस हिसाब से मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। इनकी टॉप एंड oled स्क्रीन रहती है जो कि मोस्ट लाइकली आप लोगों को sixteen is to ten, one twenty hertz या फिर नाइनटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में मिलेगी, और जो ब्राइटनेस है वहां पे थोड़ी आप लोगों को ज्यादा देखने को मिलती है। उनकी जो सेकंड क्वालिटी बेस्ट क्वालिटी की डिस्प्ले है वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलती है, जहां पे आप लोगों को एचडीआर का सपोर्ट 500 निट्स की जो है ब्राइटनेस देखने को मिलती है, लेकिन रिफ्रेश रेट यहाँ पे आप लोगों का 60 हर्ट्ज ही रहता है। And these laptop screens are in the form of sixteen is to nine aspect ratio. फिर तीसरी जो इनकी डिस्प्ले आती है, याद रखिए तीनों की तीनों डिस्प्ले इनकी oled ही है, लेकिन सबसे सस्ती इनकी जो oled डिस्प्ले आती है दोस्तों वो आप लोगों को इनके चालीस बयालीस हजार वाले, अ, जो Vivobook लैपटॉप्स होते हैं उनके अंदर देखने को मिल जाएगी, जिसके अंदर आप लोगों को एचडीआर का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, so once again this screen is fantastic if you are seriously considering this laptop for Your photo editing, video editing, media consumption, ठीक है। इवन ऐसे लैपटॉप्स में मैंने देखा है दोस्तों, वेब पेजेस जो होते हैं ना वो भी काफी अच्छा, अगर उसमें कलर्स काफी ज्यादा हैं तो भी आपको जो है चीजें काफी ज्यादा शार्प और काफी ज्यादा वाइब्रेंट देखने को यहाँ पर मिलती है। तो ये नहीं है कि सिर्फ वीडियो के एस्पेक्ट से ही ये वाली डिस्प्ले जो है अच्छी निकल कर आती है। आप अगर regular day to day task भी कर रहे हैं तो उसको भी करने में आपको काफी ज्यादा मजा यहाँ पे आएगा। नाउ बहुत सारे लोग कंप्लेन करेंगे कि जो ये डिस्प्ले निकल कर आती है it's sixteen is to ten, why not sixteen is to, it's sixteen is to nine, why not sixteen is to ten. तो मैं सिक्सटीन इज टू टेन वाले डिस्प्ले यूज करता हूँ and I can tell you one thing friends कि सिक्सटीन इज टू टेन जो है कहीं ना कहीं आप लोग रेगुलेट करते हैं, ऊपर और नीचे जो मोटे-मोटे ब्लैक बार्स आते हैं ना वो देख के काफी ज्यादा दिमाग जो है दोस्तों कहीं ना कहीं खराब होता है। लेकिन sixteen is to nine aspect ratio displays में ऐसा नहीं है, ऊपर नीचे काफी ज्यादा कम ब्लैक बार आते हैं if your video is in twenty one is to nine and even till time also ज्यादातर यूट्यूब के वीडियो सिक्सटीन इज टू नाइन में बनाए जाते हैं, तो उस केस में आपको कोई भी प्रॉब्लम जो है यहाँ पे नहीं आने वाली है, ऊपर नीचे कोई भी ब्लैक बार नहीं आएंगे। हाँ, वर्टिकल जो स्क्रॉलिंग स्पेस मिलता है वो डेफिनेटली कम मिलता है, बट वंस अगेन कुछ ना कुछ आपको अच्छी चीज मिलती है तो कुछ चीजें बैड भी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलती है। प्रोसेसर की बात कर लेते हैं तो लेटेस्ट आप लोगों को Ryzen 5 सीरीज का दोस्तों seven thousand five hundred U processor देखने को मिलता है। So it's latest one, obviously incremental जो है अपडेट्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं right from the 5000 series, but still आप लोगों को लेटेस्ट देखने को मिलता है और काफी ज्यादा पावर एफिशिएंसी वाले जो है ये वाले प्रोसेसर आप लोगों को देखने को मिलते हैं। सो बैटरी जो है यहाँ पे भले ही आप लोगों को 50 वॉट आवर की जो है बैटरी देखने को मिलती है, इसका जो रनिंग टाइम रहेगा ना दोस्तों वो काफी ज्यादा आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। फिर बात करते हैं यहाँ पे MIL certification को लेके, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज आप लोग नोट करोगे दोस्तों, देखिए लैपटॉप्स का क्या है ना, गिरते तो नहीं है, लेकिन कभी कभार अगर गिर जाते हैं टेबल से तो नॉर्मल लैपटॉप्स के लिए वो भी काफी ज्यादा डिजास्ट्रस हो सकता है। तो उस केस में यहाँ पे आप लोगों को MIL certification मिलता है, तो इससे जो है कुछ हद तक जो है आपके लैपटॉप की प्रोटेक्शन बिल्कुल आप लोगों को जो है देखने को मिल जाएगी। ऑब्वियसली कोई जानबूझ के लैपटॉप गिराता नहीं है, बट इन केस अगर कभी गिर जाता है, this safety comes in hand, तो कहीं ना कहीं आपका डैमेज जो है दोस्तों यहाँ पे मिनिमल बहुत जाता है। फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आप लोगों को देखने को यहाँ पर मिल जाता है, 49 मिनट्स में 60% की चार्जिंग आप लोगों को देखने को यहाँ पर मिल जाती है। 180 डिग्री का जो है दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे टोटल टिल्ट देखने को मिलता है, uh, which is a very good thing. अगर आप लोग इस लैपटॉप को ऐसे प्रेजेंटेशन पर्पस के लिए यूज कर रहे हो, ग्रुप में हो, तो उस केस में भी ये चीजें काफी ज्यादा अच्छी होती हैं। सो दो तीन चीजें हैं जो कि इस लैपटॉप में मुझे काफी ज्यादा पसंद आई। सबसे पहले बात है screen, by default sixteen GB RAM and latest processor considering the price, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एकदम हाई लेवल का प्रोसेसर इन लोगों ने डाल दिया है, नॉर्मल गो टू जो है आप लोगों का प्रोसेसर यहाँ पे रहेगा, जो कि लैपटॉप के प्राइसिंग और लैपटॉप की यूजेबिलिटी को जो है यहाँ पे जस्टिफाई करता है। Apart from that rest of the things are okay. So and sometimes buying a okay product is a very well informed decision. आपका क्या मानना है इस लैपटॉप के बारे में, मुझे जो है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। मिलता हूं।